मैम, आज जो है वो राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर जो है वो आप लोगों के लिए निमंत्रण दे रही हैं। वहीं विपक्ष जो है वो ये कह रहा है कि आधे अधूरे मंदिर का जो है वो प्राण प्रतिष्ठा यानी कि उद्घाटन इसीलिए कर रही है Modi सरकार क्योंकि चुनाव नजदीक।
देखिए मैं ये मानती हूँ कि मैं कोई धर्म की या शास्त्रों की ज्ञाता नहीं हूँ। मुझे लगता है कि मैं अधिकारी नहीं हूँ इस बात की कि मैं इस चीज़ पर कोई टिप्पणी करूँ कि आधे अधूरे मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा हो रही है कि नहीं हो रही है। मुझे लगता है कि ये सवाल आप
चुनाव से जोड़ा जा रहा है ना प्राण प्रतिष्ठा के मुद्दे को लेकर। आज देश में देखिए जश्न का माहौल है, लोग खुश हैं, राममय माहौल है, पर वहीं विपक्ष जो है वो उस मुद्दे पर सवाल उठाता है। कभी कहता है कि तीन किलोमीटर जो है वो बाबरी से दूर मंदिर मंदिर बनाया जा रहा है, कभी कहा जा रहा है कि चुनाव है इसीलिए मंदिर का उद्घाटन हो रहा है। तो राम राज्य को लेकर जो बात हमेशा से कही जाती है, मंदिर पर राजनीति क्यों कर रहा है विपक्ष?
देखिए, मैं तो अब मेरी जो पहली बात पूरी नहीं हुई थी, पहले मैं वो पूरा करना चाहती हूँ कि ये सवाल हमें हमारे धर्मगुरुओं से करना चाहिए। राजनीति अपनी जगह है, धर्म अपनी जगह है। जो भारत के धर्म गुरु हैं उनसे पूछा जाना चाहिए कि क्या हम सही समय पे प्राण प्रतिष्ठा कर रहे हैं, क्या आधा अधूरा या मंदिर निर्माण से पहले प्रतिष्ठा करना सही है या गलत। मुझे लगता है कि केवल धर्मगुरु ही भारत के अधिकारी हैं ये तय करने के लिए कि क्या सही हो रहा है क्या गलत। दूसरी बात, अगर राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के टाइमिंग की अगर हम करें तो मुझे लगता है कि वो कभी भी अगर होता, वो अब होता या छः महीने बाद होता या एक साल बाद होता, उस पर राजनीति होनी ही थी, उसको रोका नहीं जा सकता था। तो मुझे लगता है इस पे हम अपनी ऊर्जा क्यों व्यर्थ करें कि क्या सही हो रहा है क्या गलत हो रहा है। इस बात की खुशी है कि जो हमारे देश के लोगों ने एक संघर्ष किया, एक संकल्प लिया, बहुत सारे लोगों ने अपने प्राण त्याग दिए, बहुत सारे लोगों ने तरह तरह के संकल्प किए, मैं खाना नहीं खाऊंगा या मैं कभी Ayodhya नहीं जाऊंगा जब तक राम मंदिर निर्माण नहीं होता। तो वो लोग बहुत खुश हैं कि फाइनली उनका वो सपना साकार हो रहा है। तो खुशी का साथ देना चाहिए और नकारात्मक चीज़ों पे हमें अपना समय इस समय व्यर्थ नहीं करना चाहिए।
आप राम मंदिर को लेकर खुश हैं, राम मंदिर जो है वो बन गया है, उद्घाटन की बारी है। वहीं जो विपक्ष आज राम मंदिर को लेकर सवाल उठा रहा है, चुनाव आते ही वही जनेऊधारी कर जनेऊधारी करके ये कहते हैं कि हमसे बड़ा हिंदू कोई नहीं है, तो वह जनता ऐसे लोगों पर भरोसा करेगी, चाहे वो मुसलमान हो चाहे वो हिंदू हो।
देखिए, एक एक पुराने ज़माने का एक गाना था, ये पब्लिक है ये सब जानती है। पब्लिक बेवकूफ़ नहीं है। आजकल टीवी डिबेट्स हैं, सोशल मीडिया है, पब्लिक को सारी स्टेटमेंट्स याद हैं। राम मंदिर निर्माण में कौन साथ खड़ा था और कौन विरोध में खड़ा था, ये भारत की जनता बहुत अच्छे से जानती है। बहुत से वो लोग जो राम, भगवान राम के चरित्र पे उंगलियां उठाते थे, बहुत से वो लोग जो भगवान राम के अस्तित्व पे उंगलियां उठाते थे, टीवी चैनल डिबेट्स पे पूछते थे कि कहाँ पैदा हुए थे भगवान राम, इस तरह का सवाल करने वाले लोग अगर आज अपने आप को राम भक्त बनाने की एक्टिंग कर रहे हैं तो ऐसा नहीं है कि जनता बेवकूफ़ बन रही है, जनता को सब दिखाई दे रहा है और पब्लिक ऐसे लोगों पर बिल्कुल भरोसा नहीं करने वाली है।
अगर राम मंदिर बन रहा है तो वहीं दूसरी तरफ मस्जिद भी बनाई जा रही है, जिसके लिए जगह जो है वो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ही अलॉट की गई थी। उस पर Asaduddin Owaisi ने शुरुआत में कहा था कि ये खे, जो खैरात में मिली हुई ज़मीन है, और आज भी वो यही कहते हैं कि हमारी मस्जिद को ढहा दिया गया, हम दूसरी मस्जिद दूसरी मस्जिद को लेकर तो वो बनाया नहीं, नहीं देते।
देखिए, Asaduddin Owaisi साहब का दोहरा चरित्र उनकी बहुत सारी स्टेटमेंट से देखने को मिलता है। अगर उनको लग रहा है कि Ayodhya में मुसलमानों को जो ज़मीन दी गई है वो खैरात है, तो सबसे पहले मुसलमानों को ये सिखाएं कि वो अपने आप को अल्पसंख्यक बोलना बंद करें। तीस करोड़, बीस तीस करोड़ पॉपुलेशन है भारत में मुसलमानों की। ट्वेंटी थर्टी करोड़ आउट ऑफ वन फोर्टी, चालीस, एक सौ चालीस करोड़ में से बीस तीस करोड़ अल्पसंख्यक नहीं होते, वो है सही मायने में खैरात। अगर बीस करोड़ मुसलमान कटोरा लेके मांगता है कि अल्पसंख्यक के नाम पर हमें कुछ मिल जाए, वो है सही मायने में खैरात। उसके बारे में Asaduddin Owaisi साहब कुछ नहीं बोलते क्योंकि माइनॉरिटिज्म के नाम पर उनकी राजनीति चलती है। तो ये दोहरा चरित्र देश को दिखाना बंद करें। खैरात वो है जो अल्पसंख्यकवाद के नाम पर वो मुसलमानों को दिलवाते हैं, वो है खैरात। अगर वो चाहते हैं कि मुसलमान स्वाभिमान के साथ खड़ा हो, सेल्फ रिस्पेक्ट के साथ खड़ा हो, तो सबसे पहले मुस्लिम समाज को ये कहना शुरू करें कि तुम माइनॉरिटी नहीं हो, तुम भारत के दूसरे बच्चों की तरह उतने ही बच्चे हो जितना कोई दूसरा बच्चा है।
वो ये कहते हैं कि देश
मुख्य धारा में जुड़ने नहीं देना चाहते हैं मुसलमान को, खैरात की बात करते हैं।
मैम वो ये कहते हैं कि देश की जो Modi सरकार है वो मुसलमानों को दबा रही है, अगर आप एकजुट नहीं हुए तो ये सरकार जो है वो सभी मस्जिदों को ढहा देगी।
देखिए, ये बहुत ही बड़ी भ्रांति है जो समाज में फैल रही है। भारत में हज़ारों लाखों की तादाद में मस्जिद होंगी। अब इस गली में भी हम यहाँ से वहाँ भी अगर जाएंगे ना तो कोई ना कोई मस्जिद निकल आएगी। जिस समय अजान का समय होता है या जिस समय आरती का समय होता है, भारत ही ऐसा देश है जहाँ पे कहीं मंदिर की घंटियाँ बजती हैं, कहीं पर अजान होती है। मदीना के बाद पहली मस्जिद पूरे विश्व में केवल और केवल भारत में बनी थी, चेरामन जुमा मस्जिद आज भी पूरी शान के साथ खड़ी है। आप, आप राम मंदिर का विरोध कर रहे हैं, उसी राम मंदिर में नूह अलैहिस्सलाम की दरगाह, रामलला से जस्ट एक दो किलोमीटर के दूर पर नूह अलैहिस्सलाम की दरगाह शान से खड़ी है। जब लोग राम मंदिर निर्माण का इंतजार भी कर रहे थे उस समय भी नूह अलैहिस्सलाम की दरगाह को कोई डिस्टर्ब नहीं करता था। वहाँ पे मुसलमान लोग जाके अगरबत्ती जलाते थे, धूप बत्ती जलाते थे। मैं खुद जाकर देख कर आई हूँ। हिंदू लोग भी उस नूह अलैहिस्सलाम की दरगाह को मानते थे। तो यह है खूबसूरती भारत की। इसी भारत में कट्टरवाद Ayodhya में जाकर राम मंदिर निर्माण का विरोध करते थे। तो ये भारत है, इसका दिल बहुत बड़ा है, ये माफ़ भी करता है, ये दूसरी विचारधारा को एक्सेप्ट भी करता है। तो इस तरह की भ्रांतियां Asaduddin Owaisi साहब फैलाना बंद करें। और मुसलमान का अगर सबसे बड़ा दुश्मन है तो इसी तरह के नेता हैं जो मुसलमान को अल्पसंख्यक बनाना चाहते हैं। अगर सबसे पहला सवाल ओवैसी साहब से मैं पूछती हूँ कि अगर आप मुसलमानों के हितैषी हैं तो आप यूनिफॉर्म सिविल कोड का विरोध क्यों करते हैं? आपके तेलंगाना में से अस्सी साल के के बारह साल की बच्ची के साथ निकाह करते हैं और आप शरिया के नाम पर छोटी-छोटी बच्चों को करवाते हैं। आपको यूनिफॉर्म सिविल कोड तब याद नहीं आता? उन बच्चियों को प्रोटेक्ट तो आप नहीं करना चाहते और भड़काऊ बयान आप दे देते हैं कि मुसलमान बच्ची प्रधानमंत्री बनेगी। कब बनेगी?
तब बनेगी ना जब उसके हाथ में किताब आएगी, तब बनेगी ना जब उसको चार शादियों से बचाएंगे, हलाला से बचाएंगे। ट्रिपल तलाक सरकार ने बैन कर दिया है, लेकिन तलाक हसन, तलाक एहसन अभी भी चल रहे हैं। शरिया लॉ अभी भी लोग मान रहे हैं कि age of puberty is equal to age of marriage. आज क्लाइमेटिक कंडीशंस हैं, ग्यारह ग्यारह साल की बच्चियों को पीरियड्स हो जाते हैं, क्या वो एज ऑफ मैरिज है? आप एक माइनर बच्ची को निकाह के नाम पर बेच दे रहे हैं बूढ़े अरब से आने वाले शेखों को, और आप बात करते हैं मुसलमान के हितैषी बनने की। तो ये दोहरा चरित्र अपने अंदर झांक कर देखें। और मुझे लगता है कि अब भारत का युवा, भारत के जो पढ़े लिखे मुसलमान हैं, वो जान गए हैं कि इस्लाम के नाम पर मुस्लिम समाज के साथ धोखा हुआ है। भारतीय राजनीति में मुसलमान के साथ इस्लाम के नाम पर हमेशा धोखा ही हुआ है, और उस धोखे से मुसलमान तभी ऊपर आएगा जब वो अपने आप को अल्पसंख्यक मानना बंद करेगा, जब वो भारत के मेन स्ट्रीम से जुड़ेगा, जब वो ये मानेगा कि मेरी शिक्षा, मेरा न्याय और मेरी सारी व्यवस्था भारत के हिसाब से ही होनी चाहिए और मेरी भाषा, भूषा, भोजन, भवन, भेषज भारतीय जैसा दिखना चाहिए। अगर मैं भारत का बच्चा हूँ तो मैं भारत जैसा दिखना चाहिए हूँ। जिस दिन वो ये मानेगा उस दिन वो इस राजनीति से बाहर निकलेगा और उस दिन सही मायने में उसका उत्थान होगा।
मैम, आप कह रही हैं कि यूसीसी जैसे कानून का समर्थन करना चाहिए, पर वो तो जनसंख्या नियंत्रण कानून पे भी ये कहते हैं कि मुसलमानों को टारगेट करने के लिए सरकार ये कानून लेकर आती है।
देखिए, स्टैटिस्टिक्स तो कुछ और ही कहती हैं। जो जनसंख्या नियंत्रण के ऊपर स्टैटिस्टिक्स होती हैं वो तो कभी नहीं कहती कि मुसलमान ही सबसे ज़्यादा बच्चे पैदा कर रहा है। तो ऐसी साहब क्यों मुसलमान के माथे पे टैग लगा देना चाहते हैं? ये तो कोई नहीं कह रहा कि मुसलमान सबसे ज़्यादा बच्चे पैदा कर रहा है। जनसंख्या नियंत्रण की बात जब आती है तो केवल ये बात आती है कि जो रिसोर्सेज हैं देश की, उसके हिसाब से जनसंख्या बहुत अनियंत्रित हो गई है। परिवारों में लोग ज़्यादा बच्चे पैदा कर रहे हैं और उन बच्चों को सही मायने में न्यूट्रिशन नहीं दे पा रहे हैं, उनको शिक्षा नहीं दे पा रहे हैं, उन वो बच्चे सफल नहीं हो पा रहे हैं, करियर में सेटल नहीं हो पा रहे हैं। तो इस तरह के भटके हुए बच्चों को फिर विधर्मी ताकतें ताकतें कोई अपराधी बना देता है, कोई आतंकवादी बना देता है। और ये कोई मुसलमान की बात नहीं है। क्या कोई गैंगस्टर या कोई सीरियल किलर या कोई रेपिस्ट क्या किसी दूसरी संप्रदाय का व्यक्ति नहीं हो सकता? हो सकता है। अगर हमें समाज में अपराध को भी रोकना है तो भारत के एक एक बच्चे तक शिक्षा, स्वास्थ्य और न्याय पहुंचाना हमारी जिम्मेदारी है। तो अनियंत्रित जनसंख्या को वैलिड तरह से रोकना, देखिए कुछ सरकारें तो ऐसी नहीं हैं जो जबरन नसबंदी करा दिया करती थी। तो मैं ये मानती हूँ कि जनसंख्या नियंत्रण को बहुत रैशनल वे में रोकने के लिए हमें कुछ सोचना चाहिए और उस तरह के कानून बनाने चाहिए जो किसी के साथ अन्याय भी ना हो, कोई ह्यूमन राइट वायलेशन भी ना हो और इस समस्या को हम सुलझा लें।
Thank you so much ma'am.